नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahadev Yogi पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे manduki mudra के बारे में। जानेंगे manduki mudra किसे करनी चाहिए, कब करनी चाहिए, कितनी देर के लिए करनी चाहिए, क्या है इसके फायदे, क्या है नुकसान, इन सब के बारे में डिटेल्स में जानकारी लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, manduki mudra जो है वह बहुत ही लाभदायक मुद्रा है। इस मुद्रा के अभ्यास से आपके बालों में तो फायदा होगा ही, साथ ही साथ आंखों से संबंधित समस्या में, स्किन से संबंधित समस्या में, जिनकी सांस बहुत ज़्यादा फूलती है, थोड़ा सा भी दौड़ते हैं या कुछ काम करते हैं तो हाँफने लगते हैं, खिलाड़ियों के लिए ये मुद्रा बहुत ही लाभदायक है। इसके अलावा ये जो मुद्रा है एंटी एजिंग का काम करेगी। बहुत कम उम्र में कुछ व्यक्ति ऐसे दिखते हैं कि बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो गए, चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ आना शुरू हो जाती है, शरीर वीक बन जाता है। ऐसी समस्या में यह मुद्रा बहुत ही लाभदायक है। इस मुद्रा का अभ्यास करने के लिए आपको दरिया कंबल बिछाकर पद्मासन, सुखासन, सिद्धासन या वज्रासन, किसी भी आसन में आप बैठकर या चेयर या बेड के ऊपर बैठकर भी इस मुद्रा को कर सकते हैं। इस मुद्रा का अभ्यास शुरुआती समय में आपको कम से कम पाँच मिनट करना चाहिए। पाँच मिनट इसका अभ्यास करना भी काफ़ी हो जाता है। तो इसको करना किस प्रकार से है? वैसे इसको दो प्रकार से करते हैं। आप जब अल्ती पाल्ती मारकर या पद्मासन, सुखासन किसी भी आसन में जब आप बैठ जाते हैं तो चाहे तो आप अपने हाथ से कोई भी ध्यान मुद्रा, ज्ञान मुद्रा या प्राण मुद्रा, कोई भी मुद्रा लगाकर आप बैठ जाइए, या नहीं लगाएंगे तब भी चल जाएगा, साथ में लगाएंगे तब भी चल, किसी भी हस्त मुद्रा में बैठकर इस मुद्रा को आप कर सकते हैं, या कोई भी हस्त मुद्रा अगर ना भी लगाए तब भी चल जाएगा। हमारी जो जीभ होती है, अब जैसे कुछ लोग इस विधि के हिसाब से भी कर पाते हैं कि जीभ का जो पीछे वाला हिस्सा है उस हिस्से को अपने जो तालु होती है ऊपर, यानी कि जो नाक के छिद्र है उसके हल्का सा सामने वाला जो एरिया होता है वहाँ पर ऐसे घिसते, ऐसे रब करते हैं जीभ के पीछे वाले हिस्से से, लेकिन सभी इस प्रकार से नहीं कर पाते। इस मुद्रा को लगाने का दो विधान बताए गए। एक तो ये विधान होता है और दूसरा होता है अपनी जीभ को ऐसे उल्टा मोड़ के, जैसे खेचरी मुद्रा में करते, उल्टा मोड़ कर जहाँ पर ये तालु है वहाँ पर ऐसे मूवमेंट करते अपनी जीभ को उल्टा करके उस एरिया में। जहाँ जब आप वहाँ पर एरिया में मूवमेंट करेंगे, एक्चुअली होता क्या है, ये जो एरिया होता है ना, यहाँ पर एक अलग सा स्वाद आपको फील होगा। अब जैसे मेरा अनुभव है कि मैंने जब भी खेचरी मुद्रा या manduki mudra की है, इस एरिया को जब मैंने फील किया है तो मेरा अनुभव यह है कि जैसे मान लीजिए कप होते हैं ना हमें, उस वैसे ये स्वाद का ना मतलब बयान करने के लिए शब्द नहीं, जो हल्का सा जैसे सॉफ्ट टाइप में जैसे आ, अजीब सा ही स्वाद होता है इसका, जैसे कप टाइप में, कप की तरह ही नहीं कहेंगे, जैसे ये एरिया, जैसे आप इस एरिया में अपनी जीभ को ऐसे रब करेंगे ना, एक अलग सा आपको एक शीतल सा स्वाद महसूस होगा। ये अनुभव से ही आता है, ये बयां करना बड़ा मुश्किल है इसको। तो इस प्रकार से वहाँ पर आपको एक स्वाद आएगा जिसको अमृत कहते हैं, एक रस टपकता है, उस उसको हमें उसका पान करना चाहिए, यानी कि उस स्वाद को, उस जो रस है, वो जो लिक्विड है, उसको हमें हम जब प्राशन करते हैं तो हमारी जो एज जो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है उसकी गति धीमी होती है, क्योंकि वो जब नीचे की तरफ जाता है, जैसे हमारा जठराग्नि है, जब उसकी तरफ ये जब रस जाएगा <clears throat> तो इस रस का जो है आपको स्वाद लेना है। तो इस प्रकार से आप किसको करना किस प्रकार से, किसी भी आसन में बैठकर जीभ को ऐसे उल्टा मोड़ के तो आपको कुंभक के साथ करना पड़ेगा। सांस को पूरी तरह से अंदर भरिए, उसके बाद मुंह को बंद ही रखिए और फिर जीभ को उल्टा करके मोड़कर वहाँ पर ले जाइए और वहाँ पर ऐसे रब करने की कोशिश कीजिए। मैं करके दिखाता हूँ एक बार, किसी भी मुद्रा में बैठकर। जब सांस रुके ना जाए तब सांस को छोड़ दीजिए। जैसे आप जीभ को उल्टा करके वहाँ पर ले जाएंगे, एक सॉफ्ट एरिया अपने आप आपको फील होगा और उसका स्वाद भी एक अलग सा ही स्वाद होगा। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी manduki mudra के बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।